हेलो फ्रेंड्स, वल्कम बैक टो मैं चैनल और एट्सेट का जब रीक्टाइम हुआ था मैट का कोशन है उसमें मैट्रिक्स की कोशन पूछे गए थे तो ये एक पहला सवाल है मैट्रिक्स का और ये दूसरा तो इसको कैसे सॉल्फ करते हैं सबसे पहले जब लिखते हैं 2 x 3 और 3 x 2 इसका मतलब जो नेक्स्ट आएगा हो आएगा 2 x 2 में आएगा ये है रो और ये है कॉलम सबसे पहले 1 जो 1 है 1-2-3 ये इस तीनों से मल्टिप्लाई होगा जैसे 1 x 2 minus 2 x 4 or a plus 3 x 2 similarly this minus 4 x 2 plus 2 x 4 plus 5 into 2 now again इसका 1 minus 2 3 3 5 1 से multiply होगा 1 into 3 और ये minus का sign है तो minus 2 into 5 plus 3 into 1 similarly minus 4 minus 4 into 3 plus 2 into 5 plus 5 into 1 और ये कॉलम 2 रो 2 now just simplify it simplify करना तो असान है 2 minus 8 plus 6 minus 8 plus 8 plus 10 3 minus 10 plus 3 minus 12 plus 10 plus 5 answer will come we will add then 0 this is 10 this was the question asked in next examination paper 1 math in re-exam now find inverse of this matrix तो inverse निकालने का formula होता है A inverse and joint by A determinant सबसे पहले इसका determinant निकाल लेते हैं कैसे निकलेगा determinant निकालने के लिए इसका निकालने के लिए इसका फर्मूला होता है जो डाइगनल है 5 और 3 उसका opposite करना है जैसे 5 और 3 है यहाँ पे 3 और 5 हो जाएगा और जो इधर है 2 और 7 इसका सिर्फ sign चेंज करना है minus 2 और minus 7 तो यह इसका determinant है और यह इसका adjoint है तो formula adjoint by determinant तो adjoint हो गया यह 3 minus 2 minus 7 और determinant तो 1 था तो 1 लिखने के जरूरत नहीं है तो यह था question जो matrix से पुछा गया था और इस पर हो सकता है पूछे कुछी भी पूछ सकता है जैसे 3 into 3 यह 2 into 2 matrix है 3 into 3 matrix का भी पुछा जा सकता है यह दो सकता है थास तो अजब वीटिस्वाइश धूदे विट्य वेड़्या था सकता है